नमस्कार दोस्तों तो आज ये खबर आई है लोन के रिगार्डिंग, कर्जे के रिगार्डिंग या फिर कह दें डेप्ट के रिगार्डिंग खबर आई है कि कितना कर्जा आने वाले तीन साल में लेने वाला है और कितना कर्जा पिछले साल लिया था। ये आंकड़ा आप वो पहले ही दे चुके हैं आंकड़ा, अब ये आंकड़ा आया है कि तीन साल में। तो खबर किसमें छपी? एक्चुअली बीएसई की वेबसाइट पे उन्होंने डाली है खबर, आप देख सकते हैं अट्ठाईस अप्रैल की रात की खबर है बीएसई की वेबसाइट पे। एक्चुअली में इन्हें डालनी ही थी और ये खबर आज के दिन डल चुकी है। तो चल सीधे चलते हैं हम खबर के ऊपर कि कब कितना पैसा इन्हें उठाना है। एक्चुअली में बोरोइंग डन, इंक्रीमेंटल जो बोरोइंग डन करनी है तेईस चौबीस पच्चीस में, वो करीबन चार हज़ार छियासठ करोड़ के करीब की करनी है इन्हें। ये इनका एम है टोटल। और मैंडेटरी बोरोइंग जो करनी है डेप्ट से सिक्योरिटीज से, वो करीबन करीबन एक हज़ार सोलह करोड़ थी इस साल पर। मैं आपको पहले बता चुका हूँ ये एक हज़ार करोड़ के करीब इन्होंने की थी। और जो शॉर्टफॉल है इन बोरोइंग्स में डेप्ट की सिक्योरिटीज में करीबन 613 करोड़ का, मतलब पिछले साल से जो चला आता है कि इतना लेना चाहिए था इन्होंने नहीं लिया, वो कर्जा कर, करीब करीब 613 करोड़ का। तो जितना चाहिए था उससे कम कर्जा ये लोग ले रहे हैं। तो ये एक अच्छी बात है एक्चुअली में। इनके पास इनफ्लो, कैश इनफ्लो, क्योंकि इन्हें शेयर सेल कर दिया अपने, तो उसे कैश इनफ्लो आ गया तो इन्हें कर्जे ही उतने नहीं उठाने पड़ रहे हैं। तो एक पॉजिटिव एस्पेक्ट निकल के आ रहा है। ये चार हज़ार करोड़ शायद चार हज़ार छियासठ करोड़ ना भी पहुंचे आंकड़ा, इतना इन्हें कर्जा ना भी लेना पड़े आने वाले दो साल में, पर ये इनकी रेंज है, ये अपना बता चुके हैं कि इतना कर्जा ये लोग उठा सकते हैं। तो ध्यान रखिए, काम होता है तभी आदमी कर्जा उठाता है, ऐसा तो नहीं है कि बिना काम के कर्जा लॉस कर, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है तो कर्जा उठाएगी काम के लिए। तो एक अच्छी खबर है। और कर्जा भी कम उठाना पड़ रहा है, मतलब इनके पास कैश फ्लो भी अच्छा खासा अभी बना हुआ है। तो 215 पे ब्रेकआउट बन सकता है इसका, एक सौ पचासी पे स्टॉप लॉस हमेशा रखना है। खरीदना खरीदना आपकी मर्जी, अगर स्टॉक पे भरोसा है, बिजनेस पे भरोसा है तभी।